नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel all exam guide guru पर। दोस्तों मैं अजीत पांडे आज आपके लिए इस वीडियो में मध्यकालीन भारतीय इतिहास के महत्वपूर्ण 50 प्रश्नों को लेकर आया हूं। ये 50 प्रश्न हर एग्जाम में पूछे जाते हैं और 100% आने वाले एग्जाम में ज़रूर पूछे जाएंगे। इनको रट लीजिए, याद कर लीजिए। आप किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं, इतिहास का ये टॉपिक हर एग्जाम में पूछा जाता है और कम से कम 6 से 7 नंबर, लगभग लगभग 6 से 7 नंबर आपके इस वीडियो से पक्के हो जाते हैं अगर आप ये सारे प्रश्न याद कर लेते हैं। तो ईमानदारी के साथ में सारे क्वेश्चंस को एक क्विज की तरह खेलते हुए अपना टेस्ट भी दे लीजिए, याद भी कर लीजिए। अगर बेईमानी करते हैं तो बेईमानी का फल आपको ही भुगतना पड़ेगा। हम तो आपके लिए हर तरह से क्वेश्चंस प्रोवाइड करा ही रहे हैं। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं वीडियो। हर प्रश्न का आंसर देने के लिए 5 सेकंड का समय मिलेगा। 50 में से 50 स्कोर गेन करना है। अगर इससे कम स्कोर आता है तो मार्केट में आपकी क्या वैल्यू है आज की डेट में आप खुद समझदार हो। स्टार्ट करते हैं वीडियो। सबसे पहला प्रश्न ये रहा स्क्रीन पर। question नंबर 1 है, हसन निजामी और फ़क़ मुदब्बिर किसके दरबारी कवि थे? प्रश्न नंबर 1, क्या उत्तर हो सकता है इसका बतलाइए। चलिए देखते हैं। तो यहां पर सही उत्तर हो जाएगा हसन निजामी और फ़क़ मुदब्बिर जो है ये थे कुतुबुद्दीन ऐबक के दरबार में। ऑप्शन नंबर ए इस प्रश्न के लिए सही उत्तर हो जाएगा। हसन निजामी और फ़क़ मुदब्बिर कुतुबुद्दीन ऐबक के दरबारी कवि थे। नेक्स्ट question देखते हैं क्या पूछा गया है, ये रहा स्क्रीन पर। मोहम्मद गौरी ने पहली बार भारत पर आक्रमण कब किया था? क्या उत्तर होगा इस प्रश्न के लिए बतलाइए। चलिए देखते हैं। तो मोहम्मद गौरी ने भारत पर पहली बार आक्रमण जो है 1175 में किया था। ऑप्शन नंबर बी इस प्रश्न के लिए सही उत्तर हो जाएगा। मोहम्मद गौरी ने पहली बार 1175 में भारत पर जब आक्रमण किया था मुल्तान पर, उस समय वहां पर करमाथ जाति के मुस्लिम शासकों का राज्य था। तो याद रखिएगा, question पूछा जाता है किस स्थान पर किया था, तो मुल्तान पर आक्रमण किया था। और जब मुल्तान पर आक्रमण किया था तो उस समय किस जाति के शासकों का शासन था, तो करमाथ जाति के मुस्लिम शासकों का वहां पर राज्य था। 1175 में आक्रमण किया था। नेक्स्ट question देखते हैं क्या पूछा गया है, ये रहा स्क्रीन पर अगला प्रश्न। किसके काल को मुगल चित्रकला का स्वर्ण काल कहते हैं? क्या उत्तर होगा इस प्रश्न का बतलाइए। चलिए देखते हैं। तो चित्रकला का स्वर्ण काल किसके युग को कहा जाता है? ये कहते हैं जहांगीर के युग को। मुगल काल का चित्रकला का स्वर्ण काल जहांगीर के युग को माना जाता है। जहांगीर के काल में मुगल चित्रकला का खूब विकास हुआ। इसके काल को इस विकास के कारण चित्रकला का स्वर्ण काल की संज्ञा दी गई है। नेक्स्ट question देखते हैं क्या पूछा गया है। अभी हमने पढ़ा चित्रकला का स्वर्ण काल, अब बताइए मुगल काल किसके समय का, किसका काल मुगल वास्तुकला का स्वर्ण काल था? वास्तुकला किसके काल में खूब ज्यादा प्रसारित हुई? क्या उत्तर होगा बतलाइए।
चलिए देखते हैं। तो राइट आंसर हो जाएगा किसका काल मुगल वास्तुकला का स्वर्णकाल कहा जाता है? तो शाहजहां का काल। शाहजहां ने बहुत ही ऐतिहासिक इमारतों का निर्माण करवाया, जिनमें से प्रसिद्ध इमारतों में आगरा का ताजमहल, दिल्ली का लाल किला, आगरा की मोती मस्जिद, दिल्ली की जामा मस्जिद। शाहजहां के काल को मुगल वास्तुकला का स्वर्णयुग कहा जाता है क्योंकि इसने इन प्रमुख इमारतों का निर्माण अपने काल में कराया था। नेक्स्ट question देखते हैं क्या पूछा गया है। यह रहा स्क्रीन पर। मोहम्मद बिन कासिम ने भारत पर आक्रमण इनमें से कब किया था? क्या उत्तर होगा बतलाइए। चलिए देखते हैं। तो मोहम्मद बिन कासिम ने भारत पर आक्रमण कब किया था? 712 ईस्वी में। ऑप्शन नंबर बी इस प्रश्न के लिए सही उत्तर हो जाएगा। जब मोहम्मद बिन कासिम ने 712 ईस्वी में भारत पर आक्रमण किया था तो उस समय सिंध के राजा दाहिर थे। याद रखिएगा, question पूछा जाता है कि किस उस समय राजा कौन थे, तो सिंध के राजा दाहिर थे जिस समय मोहम्मद बिन कासिम ने 712 में भारत पर आक्रमण किया था। नेक्स्ट question देखते हैं क्या पूछा गया है। लिंगराज मंदिर, वेरी फेमस मंदिर, हर एग्जाम में पूछा गया question है। लिंगराज मंदिर इनमें से किस प्रदेश में है? क्या उत्तर होगा बतलाइए। चलिए देखते हैं। तो लिंगराज मंदिर कहां पर है? उड़ीसा के भुवनेश्वर में है। अब प्रदेश लिखा है तो प्रदेश के अकॉर्डिंग उड़ीसा आंसर सही हो जाएगा। लिंगराज मंदिर उड़ीसा की राजधानी भुवनेश्वर में है। जजाति केसरी ने इसे बनवाया था। एग्जाम में पूछा जाता है किसने बनवाया है, तो जजाति केसरी ने लिंगराज मंदिर को बनवाया है और ये 11वीं शताब्दी में बनवाया था। लेकिन इसके कुछ मंदिरों के जो खंड हैं वो 1400 साल पुराने भी देखे गए हैं, पाए गए हैं। तो इसमें ग्यारह ग्यारहवीं सदी में बना मंदिर है ये, फिर भी इसके कुछ हिस्से जो है 1400 साल पुराने हैं। नेक्स्ट question देखते हैं क्या पूछा गया है। ये रहा स्क्रीन पर। नटराज की कांस्य मूर्ति किस वंश से संबंधित है? क्या उत्तर होगा इस प्रश्न के लिए बतलाइए। चलिए देखते हैं। तो नटराज की कांसे की मूर्ति जो है ये चोल वंश के शासकों से संबंधित है, उस समय से संबंधित है। नटराज का एक अर्थ होता है, नटराज का अर्थ क्या होता है? तांडव नृत्य की मुद्रा में शिव। ये question एग्जाम में पूछा गया है कि नटराज का अर्थ क्या है, तो तांडव नृत्य की मुद्रा में शिव नटराज का अर्थ होता है। नेक्स्ट question देखते हैं क्या पूछा गया है। अमोघ वर्ष किस वंश से संबंधित था? क्या उत्तर होगा बतलाइए। चलिए देखते हैं। तो अमोघ वर्ष जो है राष्ट्रकूट वंश से संबंधित था। और अगर question पूछा जाता है कि राष्ट्रकूट वंश का संस्थापक कौन था, तो राष्ट्रकूट वंश का संस्थापक अमोघ वर्ष था। याद रखिएगा, अमोघ वर्ष राष्ट्रकूट वंश का संस्थापक था, राष्ट्रकूट वंश से संबंधित था। नेक्स्ट question देखते हैं क्या पूछा गया है। ब्रिटेन की रानी एलिजाबेथ प्रथम किसके समकालीन थी? इनमें से क्या उत्तर हो सकता है बतलाइए।
चलिए देखते हैं। तो ब्रिटेन की रानी एलिजाबेथ प्रथम जो है अकबर के समकालीन थी। ऑप्शन नंबर ए इस प्रश्न के लिए सही उत्तर हो जाएगा। एलिजाबेथ जो थी, एलिजाबेथ प्रथम ग्यारह पंद्रह सौ पंद्रह सौ अंठावन, फिफ्टीन फिफ्टी एट से सोलह सौ तीन, पंद्रह सौ अंठावन से सोलह सौ तीन तक इंग्लैंड की रानी रही थी और अकबर के समकालीन थी। इनका टाइम पीरियड भी याद रखिएगा, पूछा जाता है कि एलिजाबेथ प्रथम का शासनकाल का समय क्या था, तो पंद्रह सौ अंठावन से सोलह सौ तीन तक इंग्लैंड की रानी थी ये। नेक्स्ट question देखते हैं क्या पूछा गया है। अब्दुल कादिर बदायूनी, नकीब खान और थानेश्वर ये किसके दरबार में थे? क्या उत्तर हो जाएगा बतलाइए। चलिए देखते हैं। तो अब्दुल कादिर बदायूनी, नकीब खान और थानेश्वर ये सभी जो हैं ये अकबर के दरबार में थे। राइट answer क्या हो जाएगा? अब्दुल कादिर बदायूनी, नकीब खान और थानेश्वर जो हैं अकबर के दरबार में दरबारी थे। राइट answer हो जाएगा option number A Akbar. Next question देखते हैं क्या पूछा गया है। ये रहा स्क्रीन पर अगला प्रश्न। किताब अल हिंद की रचना इनमें से किसने की है? क्या उत्तर होगा इस प्रश्न के लिए बतलाइए। चलिए देखते हैं। तो किताब अल हिंद की रचना किसने की है? अल बर्नी ने की है। अब अल बर्नी कौन था? तो अल बर्नी सर्वप्रथम भारतीय संस्कृति का अध्ययन करता माना जाता है। अल बर्नी ने सर्वप्रथम भारतीय संस्कृति का अध्ययन किया था। अल बर्नी किसके साथ भारत आया था? तो अल बर्नी महमूद गजनवी के साथ भारत आया था। उसने किस किताब की रचना की है? तो उसने अल हिंद, किताब अल हिंद की रचना की है। याद रखिएगा, पूछा जा सकता है अल बर्नी किसके साथ भारत आया था? तो महमूद गजनवी के साथ भारत आया था। इसने किताब अल हिंद की रचना की है। अल बर्नी ने सर्वप्रथम भारतीय संस्कृति का अध्ययन भी किया था। नेक्स्ट question देखते हैं क्या पूछा गया है। ये रहा स्क्रीन पर। किस सल्तनत कालीन राजा ने अपने अमीरों के बीच उनकी इजाजत के बिना दावत त्योहार मनाने पर रोक लगा दी थी? यहाँ पर अमीरों से अर्थ उसके सहयोगी साथियों से संबंधित है। तो कौन सा वह राजा है जिसने अपने सहयोगियों को दावत वगैरह त्योहार वगैरह मनाने पर रोक लगा दी थी उसकी इजाजत के बिना? चलिए देखते हैं। तो सल्तनत काल का राजा कौन था? Alauddin Khilji. Option number C इस प्रश्न के लिए सही उत्तर हो जाएगा। खिलजी ने ऐसा क्यों किया? तो अलाउद्दीन खिलजी ने अपने राज्य के विद्रोह को दबाने तथा विद्रोह की आशंका से बचने के लिए अमीरों के बीच दावतों पर रोक लगा दी थी, जिससे वो लोग इकट्ठे होकर उसके खिलाफ कोई साजिश ना रच सकें। नेक्स्ट question देखते हैं क्या पूछा गया है। ये रहा स्क्रीन पर। अलाई दरवाजा किसका प्रवेश द्वार है? क्या उत्तर होगा इस प्रश्न के लिए? चलिए देखते हैं। तो अलाई दरवाजा किसका प्रवेश द्वार है? अलाई दरवाजा कुतुब मीनार का प्रवेश द्वार है। ऑप्शन नंबर ए इस प्रश्न के लिए सही उत्तर हो जाएगा।
ग्यारह सौ, तेरह सौ ग्यारह में, तेरह सौ ग्यारह में अलाउद्दीन खिलजी ने इसे बनवाया था। याद रखिएगा, अलाई दरवाजा किसका प्रवेश द्वार है? कुतुब मीनार का प्रवेश द्वार है और 1311 में अलाउद्दीन खिलजी ने इसे बनवाया था। नेक्स्ट question देखते हैं क्या पूछा गया है। बाबर ने भारत का सबसे शक्तिशाली राजा किसे बताया है? क्या उत्तर होगा इस प्रश्न के लिए बतलाइए। चलिए देखते हैं। तो बाबर ने भारत का सबसे शक्तिशाली राजा किसे बताया है? कृष्णदेव राय को बताया है। कृष्णदेव राय विजयनगर साम्राज्य के सबसे पहले महान राजा थे। उनका राज्य वर्तमान में अगर देखा जाए तो तमिलनाडु, केरल, उड़ीसा, कर्नाटक, आंध्र प्रदेश, इन सभी राज्यों में फैला हुआ है। इस समय जो ये राज्य हैं इन सभी राज्यों में उनका साम्राज्य फैला हुआ था। बाबर ने कृष्णदेव राय को भारत का सबसे शक्तिशाली राजा बताया था। नेक्स्ट question देखते हैं क्या पूछा गया है। ये रहा स्क्रीन पर। निम्नलिखित शहरों में से किस एक में, निम्नलिखित शहरों में से एक प्रसिद्ध स्मारक रूमी दरवाजा, स्मारक का क्या नाम है? रूमी दरवाजा। रूमी दरवाजा इनमें से कहां पर है बतलाइए। चलिए देखते हैं। तो निम्नलिखित शहरों में से एक प्रसिद्ध स्मारक रूमी दरवाजा कहां पर है? तो रूमी दरवाजा है उत्तर प्रदेश के लखनऊ में। रूमी दरवाजा लखनऊ में है और ये अवधी वास्तुकला में बना है। ये question पूछा जाता है किस वास्तुकला में बना है, तो अवधी वास्तुकला में बना ये दरवाजा है रूमी दरवाजा, लखनऊ में स्थित है। नेक्स्ट question देखते हैं क्या पूछा गया है। ये रहा स्क्रीन पर। फिरदौस मंजिल किस मुगल राजा को कहा जाता था? क्या उत्तर होगा इस प्रश्न के लिए बतलाइए। चलिए देखते हैं। तो फिरदौस मंजिल किस मुगल राजा को कहा जाता था? तो फिरदौस मंजिल कहते थे शाह आलम द्वितीय को। किसको कहते थे? शाह आलम द्वितीय। ऑप्शन नंबर 20 प्रश्न के लिए सही उत्तर हो जाएगा। शाह आलम द्वितीय एक मुगल सम्राट था जिससे अंग्रेजों के हाथों बक्सर के युद्ध में हा, हार मिली थी। ये question एग्जाम में पूछा जाता है कि अंग्रेजों के हाथों बक्सर के युद्ध में किसे हार मिली थी, तो शाह आलम द्वितीय को मिली थी। नेक्स्ट question देखते हैं क्या पूछा गया है। ये रहा स्क्रीन पर। मेहरुन्निसा किस नाम से प्रचलित थी? क्या उत्तर होगा इस प्रश्न के लिए बतलाइए। चलिए देखते हैं। तो मेहरुन्निसा किस नाम से प्रचलित थी? मेहरुन्निसा थी नूरजहां के नाम से प्रचलित। मेहरुन्निसा शेर ए अफगान की विधवा थी, बाद में जहांगीर की पत्नी बनी, जिससे जहांगीर ने नूरजहां की उपाधि दी और फिर नूरजहां के नाम से वो प्रसिद्ध हुई। नेक्स्ट question देखते हैं क्या पूछा गया है। यह रहा स्क्रीन पर। शराब गुटका किस रहस्यवादी कवि की हस्तलिपि है? हस्तलिपि है शराब गुटका किस रहस्यवादी कवि की हस्तलिपि है? क्या उत्तर होगा बतलाइए।
चलिए देखते हैं। तो ये रहस्यवादी कवि हैं भगत पीपा नाम से। ऑप्शन नंबर ए इस प्रश्न के लिए सही उत्तर हो जाएगा। भगत पीपा नाम के रहस्यवादी कवि हैं, इनकी हस्तलिपि है शराब गुटका। याद रखिएगा, पूछा जा सकता है एग्जाम में। नेक्स्ट question देखते हैं क्या पूछा गया है। कबीर किसके शिष्य थे? क्या उत्तर होगा इस प्रश्न के लिए बतलाइए। चलिए देखते हैं। तो कबीर जी किसके शिष्य थे? रामानंद जी के शिष्य थे। कबीर रामानंद जी के शिष्य थे। रामानंद भक्ति काल के प्रमुख संत थे। कबीर के बारह शिष्य अनंत, अनंतनानंद, फिर ससुरानंद, फिर सुखानंद, फिर नारा रिदास, फिर भावानंद, फिर भगत पीपा, जिन्होंने गुटका और शराब वाले, इससे पहले वाले question जो हमने पढ़ा जिसकी रचना की हस्तलिपि गुटका और शराब, भगत पीपा, ये इनके शिष्य थे। सेन, धन्ना, रविदास और दो महिला शिष्या सुश्री और पद्यवती, याद रखिएगा इनके शिष्य थे। कबीर के कितने? बारह शिष्य थे। बारह शिष्यों के नाम मैंने आपको बताए, एक बार फिर बता देता हूं। अनंतनानंद, सुसरुरानंद, सुखानंद, नारारीदास, भावानंद, भगत पीपा, फिर उसके बाद सेन, फिर धन्ना, फिर रविदास और दो महिलाएं शिष्या सुश्रुरी और पद्यवती, ये सभी इनके शिष्य थे। ठीक है, नेक्स्ट question देखते हैं क्या पूछा गया है। ये रहा स्क्रीन पर, अगले प्रश्न पर चलते हैं। तो यहां पर सही उत्तर क्या हो जाएगा? कबीर के शिष्य कौन थे? तो कबीर के शिष्य यहां पर रामानंद इस प्रश्न के लिए सही उत्तर हो जाएगा। राइट आंसर है रामानंद, कबीर के शिष्य थे। question का आंसर शायद मैंने आपको नहीं बताया था। कबीर के शिष्य रामानंद थे। नेक्स्ट question देखते हैं क्या पूछा गया है। अगले प्रश्न पर चलते हैं। अगला प्रश्न ये रहा स्क्रीन पर। अकबरनामा किस भाषा में लिखा गया है? क्या उत्तर होगा इस प्रश्न के लिए बतलाइए। चलिए देखते हैं। तो राइट आंसर क्या हो जाएगा? अकबरनामा किस भाषा में लिखा गया है? फारसी भाषा में लिखा गया है। ऑप्शन नंबर ए इस प्रश्न के लिए सही उत्तर हो जाएगा। अकबरनामा की रचना किसने की है? अकबरनामा की रचना की है अबुल फजल ने, फारसी भाषा में लिखा गया है। नेक्स्ट question देखते हैं क्या पूछा गया है। ये रहा स्क्रीन पर। मोहम्मद गौरी का अंतिम अभियान किसके खिलाफ था? क्या उत्तर होगा इस प्रश्न के लिए बतलाइए। चलिए देखते हैं। तो मोहम्मद गौरी का अंतिम अभियान किसके खिलाफ था? खोखर। ऑप्शन नंबर ए इस प्रश्न के लिए सही उत्तर हो जाएगा। मोहम्मद गौरी का अंतिम अभियान खोखर के खिलाफ था। नेक्स्ट question देखते हैं क्या पूछा गया है। महमूद गजनवी के साथ कौन भारत आया था? इनमें से क्या उत्तर होगा बतलाइए। चलिए देखते हैं। तो महमूद गजनवी के साथ इनमें से कौन भारत आया था? तो अल बरूनी भारत आया था। ऑप्शन नंबर ए इस प्रश्न के लिए सही उत्तर हो जाएगा। अल बरूनी महमूद गजनवी के दरबार में शोभित विद्वान था। वह उसके भारत आक्रमण के समय उसके साथ में भारत आया था। नेक्स्ट question देखते हैं क्या पूछा गया है। ये रहा स्क्रीन पर। औरंगजेब किस वाद्य यंत्र को बजाने में निपुण था? क्या उत्तर होगा बतलाइए।
चलिए देखते हैं। तो औरंगजेब किस वाद्य यंत्र को बजाने में निपुण था? तो औरंगजेब वीणा बजाता था। ऑप्शन नंबर ए इस प्रश्न के लिए सही उत्तर हो जाएगा। औरंगजेब वीणा बजाने में निपुण था, हालांकि उसने अपने राज्य में संगीत पर रोक लगा के रखी थी, फिर भी वो वीणा बजाने में बहुत ही माहिर था। नेक्स्ट question देखते हैं क्या पूछा गया है। इल्तुतमिश द्वारा 175 ग्राम का जारी किया गया सिक्का किस धातु का बनाया गया था? क्या उत्तर होगा बतलाइए। चलिए देखते हैं। तो इल्तुतमिश ने जो 175 ग्राम का सिक्का जारी किया था वो चांदी का बना हुआ सिक्का था। ऑप्शन नंबर बी यहां पर सही उत्तर हो जाएगा। इल्तुतमिश ने चांदी का टंका और तांबे के जीतल को चलाया, जो पूरी तरीके से अरबी सिक्के थे, और चांदी का सिक्का जो चला था वो 175 ग्राम था। तो ये question पूछा जाता है कि चांदी का टंका और तांबे के जीतल किसने चलवाए? तो इल्तुतमिश ने चलवाए और ये अरबी सिक्के थे। नेक्स्ट question देखते हैं क्या पूछा गया है। मलेबिद और वेल्लूर के मठ किस वंश के राजाओं ने बनवाए हैं? क्या उत्तर होगा इस प्रश्न के लिए बतलाइए। चलिए देखते हैं। तो मलेविद और वेल्लूर के मंदिर जो हैं किस वंश के राजाओं ने बनवाए हैं? तो ये होयसल वंश के राजाओं ने बनवाए हैं। राइट आंसर हो जाएगा option number B Hoysala. Next question देखते हैं क्या पूछा गया है। मलेविद और वेल्लूर के मंदिर किस राज्य में है? क्या उत्तर होगा बतलाइए। चलिए देखते हैं। तो मलेविद और वेल्लूर के मंदिर जो हैं ये तमिलनाडु में थिरुमलाई कोडी, मलाई कोडी वेल्लोर में छोटी पहाड़ी के तल पर श्रीपुरम आध्यात्मिक पार्क में स्थित है। राइट आंसर हो जाएगा option number B Tamil Nadu. Next question देखते हैं क्या पूछा गया है। निम्नलिखित में से इनका सही क्रम क्या होगा? राइट आंसर क्या है इस प्रश्न के लिए बतलाइए। चलिए देखते हैं। तो यहां पर सही उत्तर क्या हो जाएगा? पहले आएगा गुलाम वंश, फिर आएगा खिलजी वंश, फिर आएगा तुगलक वंश, फिर आएगा लोधी वंश, यानी कि ऑप्शन नंबर डी यहां पर सही उत्तर हो जाएगा। ये दिल्ली सल्तनत में कुल पांच वंशों का राज्य रहा। इनमें से गुलाम वंश का शासन जो था 1206 से 1290 तक रहा। उसके बाद आया कौन? खिलजी वंश, 1290 से 1320 तक इनका शासन रहा। फिर आया कौन? तुगलक वंश, 1320 से 1414 तक राज्य किया। उसके बाद सैयद वंश आया, सैयद वंश ने 1414 से 1451 तक शासन किया। उसके बाद आया कौन? लोधी वंश। तो लोधी वंश ने 1451 से 1526 तक शासन किया। तो ये सही क्रम है दिल्ली सल्तनत पर राज करने वाले सुल्तान वंशों के नामों का सही क्रम। नेक्स्ट question देखते हैं क्या पूछा गया। तो यहां पर सही उत्तर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर डी, पहले गुलाम, फिर खिलजी, फिर तुगलक, फिर लोधी। नेक्स्ट question देखते हैं। 1576 का वर्ष किस युद्ध के लिए प्रसिद्ध है? क्या उत्तर होगा इस प्रश्न के लिए बतलाइए।
चलिए देखते हैं। तो 1576 का वर्ष किस युद्ध के लिए प्रसिद्ध है? तो हल्दी घाटी के युद्ध के लिए। ऑप्शन नंबर ए इस प्रश्न के लिए सही उत्तर हो जाएगा। हल्दी घाटी का युद्ध 21 जून 1576 को राणा प्रताप और अकबर की सेनापति मान सिंह के बीच में हुआ था। यह question पूछा जाता है, डेट पूछी जाती है, तो 21 जून 1576 को हुआ था। किसके बीच हुआ था? तो राणा प्रताप और अकबर के सेनापति मान सिंह के बीच में हुआ था। कहाँ हुआ था? हल्दी घाटी में हुआ था। नेक्स्ट question देखते हैं क्या पूछा गया है। पानीपत का तीसरा युद्ध किसके बीच में लड़ा गया था? इन चार ऑप्शन में से क्या उत्तर होगा बतलाइए। चलिए देखते हैं। तो पानीपत का तीसरा युद्ध जो है मराठा और अफगानों के मध्य लड़ा गया था। तो राइट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर डी इस प्रश्न के लिए सही है, मराठा और अफगानों के बीच में लड़ा गया था। तो पानीपत का तीसरा युद्ध सदाशिव राव भाऊ की मराठा सेना और अहमद शाह अब्दाली की अफगान सेना के बीच में हुआ था, जिसमें मराठाओं की हार हुई थी और उनके लगभग 60 से 70 हजार सैनिक मारे गए थे। उनके कई योद्धा भी मारे गए थे। इनमें से अफगानों का रुहेला अवध के राजाओं ने साथ दिया था, जबकि मराठाओं को राजपूतों और जाटों का साथ प्राप्त नहीं हो सका था। तो ये question इंपॉर्टेंट है, पूछा जाता है। नेक्स्ट question देखते हैं क्या पूछा गया है। तो आप समझ गए होंगे, अफगानों का रुहेला अवध के राजाओं ने साथ दिया था। पूछा जाता है कि जो मराठा और अफगानों के बीच में युद्ध हुआ था उसमें साथ किसका किसने दिया था? तो मराठाओं को राजपूतों और जाटों का साथ प्राप्त नहीं हो सका था, लेकिन अफगानों को रोहेला और अवध के राजाओं का साथ प्राप्त हो गया था। इसीलिए इस युद्ध में मराठा जो है, पानीपत के तीसरे युद्ध में सदाशिवराव भाऊ की मराठा सेना और अहमद अहमद शाह अब्दाली के बीच में जो युद्ध हुआ था तो मराठा सेना की हार हुई थी। नेक्स्ट question देखते हैं क्या पूछा गया है। आगरा की कौन सी इमारत मास्को के सेंट कैथेड्रल की तरह है? क्या उत्तर होगा इस प्रश्न के लिए बतलाइए। चलिए देखते हैं। तो मॉस्को के सेंट कैथेड्रल की तरह आगरा की कौन सी इमारत है? तो यहां पर सही उत्तर हो जाएगा मोती मस्जिद। ऑप्शन नंबर ए इस प्रश्न के लिए सही उत्तर हो जाएगा। मोती मस्जिद जो है आगरा की, वो मॉस्को के सेंट कैथेड्रल की तरह है। नेक्स्ट question देखते हैं क्या पूछा गया है। अगला प्रश्न ये रहा स्क्रीन पर। बहमनी साम्राज्य की राजधानी इनमें से कहां पर थी बतलाइए। चलिए देखते हैं। तो बहमनी साम्राज्य की राजधानी जो थी गुलबर्गा की थी। ऑप्शन नंबर ए इस प्रश्न के लिए सही उत्तर हो जाएगा। गुलबर्गा थी और 1425 में बदलकर बीदर कर दी गई थी। याद रखिएगा, पहले जो राजधानी थी वो थी गुलबर्गा और फिर 1425 में बदलकर बहमनी साम्राज्य ने अपनी राजधानी को बीदर कर दिया था। नेक्स्ट question देखते हैं क्या पूछा गया है। ये रहा स्क्रीन पर अगला प्रश्न। निम्नलिखित में से वीणा कौन बजाता है, कौन बजाता था? राइट आंसर क्या है बतलाइए।
चलिए देखते हैं। तो यहाँ पर सही उत्तर हो जाएगा औरंगजेब। ऑप्शन नंबर डी इस प्रश्न के लिए सही उत्तर हो जाएगा। जैसा कि मैंने आपको अभी कुछ समय पहले एक question बताया था, उसमें ही मैंने आपको बताया है औरंगजेब कुशल वीणा वादक था, लेकिन उसने अपने राज्य में संगीत को प्रतिबंधित करके रखा था। नेक्स्ट question देखते हैं क्या पूछा गया है। तुंगभद्रा के तट पर कौन सा साम्राज्य विकसित हुआ था? इनमें से क्या उत्तर होगा बतलाइए। चलिए देखते हैं। तो तुंगभद्रा के तट पर जो है विजयनगर साम्राज्य, ऑप्शन नंबर ए इस प्रश्न के लिए सही उत्तर हो जाएगा। विजयनगर की स्थापना जो है हरिहर और बुक्का नामक दो सगे भाइयों ने की थी और मध्यकाल का सबसे बड़ा हिंदू साम्राज्य था विजयनगर का साम्राज्य। नेक्स्ट question देखते हैं क्या पूछा गया है। सड़क ए आजम किन शहरों को जोड़ती थी? इनमें से क्या उत्तर होगा बतलाइए। चलिए देखते हैं। तो सड़क ए आजम किन शहरों को जोड़ती थी? तो आगरा और सासाराम की जो सड़क थी उसको सड़क ए आजम जोड़ती थी। सड़क ए आजम का निर्माण शेरशाह सूरी ने कराया था, जिसे उसने अपनी राजधानी आगरा और गृहनगर सासाराम के बीच में बनवाया था। नेक्स्ट question देखते हैं क्या पूछा गया है। निम्नलिखित में से किसकी हत्या उसके बेटे ने कर दी थी? क्या उत्तर होगा बतलाइए। चलिए देखते हैं। तो यहां पर सही उत्तर क्या हो जाएगा? राणा कुंभा। तो राणा कुंभा की हत्या उसके पुत्र ने ही कर दी थी। नेक्स्ट question देखते हैं क्या पूछा गया है। ये रहा स्क्रीन पर। राणा कुंभा ने चित्तौड़ का विजय स्तंभ किस युद्ध के विजय के बाद बनवाया था बतलाइए। चलिए देखते हैं। तो राणा कुंभा ने चित्तौड़ का विजय स्तंभ जो है ये सारंगपुर के युद्ध के बाद में, ऑप्शन नंबर ए इस प्रश्न के लिए सही उत्तर हो जाएगा। चलिए इसके बारे में बता देता हूं कुछ। विजय स्तंभ जो है चित्तौड़गढ़ में है, सैंतीस मीटर ऊंचा है ये विजय स्तंभ। इसे मेवाड़ नरेश राणा कुंभा ने महमूद खिलजी के नेतृत्व वाली मालवा और गुजरात की सेनाओं पर विजय के स्मारक के रूप में 1442 और 1449 के बीच में बनवाया था। यानी कि 1442 से 1449 के बीच में इसका निर्माण हुआ था विजय स्तंभ का। नेक्स्ट question देखते हैं। जोधपुर के निकट ओसिया नामक शहर किस वंश के राजपूत राजाओं ने विकसित किया था? क्या उत्तर होगा इस प्रश्न के लिए बतलाइए। चलिए देखते हैं। तो जोधपुर के निकट ओसिया नामक शहर किस वंश के राजपूत राजाओं ने विकसित किया था? तो प्रतिहार वंश के। ऑप्शन नंबर बी इस प्रश्न के लिए सही उत्तर हो जाएगा। ओशिया का शहर जोधपुर के निकट प्रतिहार वंशी राजपूत राजाओं द्वारा विकसित किया गया था। यहाँ नागभट्ट, मिहिरभोज जैसे राजपूत राजाओं द्वारा बनाए गए मंदिर भी हैं। नेक्स्ट question देखते हैं क्या पूछा गया है। कृष्णदेव राय के क्षेत्र में वर्तमान के किस प्रदेश के हिस्से नहीं थे? क्या उत्तर होगा इस प्रश्न के लिए बतलाइए।
चलिए देखते हैं। तो कृष्णदेव राय का जो क्षेत्र था वो दक्षिण भारत का क्षेत्र था, इसमें जो है महाराष्ट्र नहीं आता था। तो कृष्णदेव राय विजयनगर साम्राज्य के सबसे महान शासक थे और उनका राज्य जो है वर्तमान में देखा जाए तो तमिलनाडु, केरल, उड़ीसा, कर्नाटक, आंध्र प्रदेश, इन सभी राज्यों में फैला हुआ था। बाबर ने कृष्णदेव राय को भारत के सबसे शक्तिशाली राजा के तौर पर जो है बताया था। नेक्स्ट question देखते हैं क्या पूछा गया है। ये रहा स्क्रीन पर अगला प्रश्न। पूर्व पश्चिम समुद्र दिशावर की उपाधि किसने धारण की थी? क्या उत्तर होगा इस प्रश्न के लिए? चलिए देखते हैं। तो पूर्व पश्चिम समुद्र, पूर्व पश्चिम समुद्र दिशावर की उपाधि जो है हरिहर प्रथम ने धारण की थी। ऑप्शन नंबर ए इस प्रश्न के लिए सही उत्तर हो जाएगा। हरिहर प्रथम ने तुंगभद्रा के दक्षिण के राज्य पर अधिकार कर लिया था। उसने पूर्व पश्चिम समुद्र दिशावर की उपाधि धारण की। इसका अर्थ क्या होता है? पूरब और पश्चिम दिशा के समुद्र का स्वामी हरिहर प्रथम। नेक्स्ट question देखते हैं क्या पूछा गया है। फारसी इस्लामिक विद्वान कमालुद्दीन अब्दुल रज्जाक इब्न इशाक समरकंदी ने 1440 के दशक में किस भारतीय शहर की यात्रा की थी? क्या उत्तर होगा इस प्रश्न के लिए बतलाइए। चलिए देखते हैं। तो यहां पर सही उत्तर हो जाएगा फारसी इस्लामिक विद्वान कमालुद्दीन अब्दुल रज्जाक इब्न इशाक समरकंदी ने कालीकट, ऑप्शन नंबर ए इस प्रश्न के लिए सही उत्तर हो जाएगा, कालीकट की यात्रा की थी। कालीकट भारत के मालाबार तट पर स्थित एक शहर है। उसने कालीकट की संस्कृति के बारे में कई उपयोगी लेख भी लिखे हैं। नेक्स्ट question देखते हैं क्या पूछा गया है। रुकैया बेगम किस मुगल शासक की पत्नी थी? क्या उत्तर होगा इस प्रश्न के लिए बतलाइए। चलिए देखते हैं। तो रुकैया बेगम किसकी पत्नी थी? अकबर की। ऑप्शन नंबर बी इस प्रश्न के लिए सही उत्तर हो जाएगा। रुकैया बेगम मुगल शासक अकबर की पहली पत्नी थी जो पंद्रह सौ सत्तावन से सोलह सौ पाँच तक अकबर की पत्नी रही। रुकैया बेगम के पिता हसन मिर्जा अकबर के चाचा और हुमायूं के सबसे छोटे भाई थे। नेक्स्ट question देखते हैं क्या पूछा गया है। रजिया सुल्तान किसकी पत्नी थी? क्या उत्तर होगा इस प्रश्न के लिए? चलिए देखते हैं। तो रजिया सुल्तान किसकी पत्नी थी? अल्तुनिया। ऑप्शन नंबर ए इस प्रश्न के लिए सही उत्तर हो जाएगा। रजिया के राज्य में अल्तुनिया ने विद्रोह कर दिया था और रजिया सुल्तान को बंदी बना लिया था। रजिया सुल्तान ने राजनीतिक दृष्टि से अल्तुनिया से शादी कर ली थी। फिर नेक्स्ट question देखते हैं क्या पूछा गया है। बारह सौ तिरानवे, वन टू नाइन थ्री में मार्को पोलो ने किस भारतीय राज्य की यात्रा की थी? क्या उत्तर होगा इस प्रश्न के लिए बतलाइए।
चलिए देखते हैं। तो बारह सौ तिरानवे में मार्को पोलो ने होयसल, ऑप्शन नंबर बी इस प्रश्न के लिए सही उत्तर हो जाएगा, होयसल राज्य की यात्रा की थी। यहाँ के धन संपदा आदि का विस्तार से उल्लेख भी किया था उसने अपनी यात्रा के दौरान, जो लेख लिखा था उसमें। नेक्स्ट question देखते हैं। खिज्र खां ने किस वंश की स्थापना की थी? क्या उत्तर होगा इस प्रश्न के लिए बतलाइए। चलिए देखते हैं। तो खिज्र खां ने किस वंश की स्थापना की थी? सैयद वंश की स्थापना की थी, ऑप्शन नंबर सी। तो कब की थी? तो सैयद वंश की स्थापना चौदह सौ चौदह में की थी। कब की थी? चौदह सौ चौदह में खिज्र खां ने की थी। नेक्स्ट question देखते हैं क्या पूछा गया है। ग्रैंड ट्रंक रोड का पुनर्निर्माण किसने कराया था? क्या उत्तर होगा इस प्रश्न के लिए बतलाइए। चलिए देखते हैं। तो ग्रैंड ट्रंक रोड का पुनर्निर्माण जो है शेरशाह सूरी ने कराया था। ऑप्शन नंबर सी इस प्रश्न के लिए सही उत्तर हो जाएगा। ग्रैंड ट्रंक रोड का निर्माण मौर्य काल में हुआ था, तब इसे उत्तर पथ कहा जाता था। इसका पुनर्निर्माण शेरशाह सूरी ने कराया और इसका नाम सड़क आजम रख दिया गया। नेक्स्ट question देखते हैं क्या पूछा गया है। यह रहा स्क्रीन पर अगला प्रश्न। तालीकोटा का युद्ध किस वर्ष हुआ था? क्या उत्तर होगा बतलाइए। चलिए देखते हैं। तो तालीकोटा का युद्ध किस वर्ष हुआ था? तो तालीकोटा का युद्ध हुआ था पंद्रह सौ पैंसठ में। ऑप्शन नंबर ए इस प्रश्न के लिए सही उत्तर हो जाएगा, पंद्रह सौ पैंसठ में। तालीकोटा का युद्ध विजयनगर साम्राज्य और डेक्कन के सल्तनों की सल्तनत की संयुक्त सेनाओं के बीच पंद्रह सौ पैंसठ में हुआ युद्ध था, जिसमें विजयनगर के सेनापति सदाशिव राय की हार हो गई थी। नेक्स्ट question देखते हैं क्या पूछा गया है। औरंगजेब के समय राजपूत विद्रोह कब हुआ था? क्या उत्तर होगा बतलाइए। चलिए देखते हैं। तो औरंगजेब के समय राजपूत विद्रोह जो है सोलह सौ उन्यासी, सोलह सौ उन्यासी में हुआ था। ऑप्शन नंबर सी इस प्रश्न के लिए सही उत्तर हो जाएगा। राजपूत विद्रोह सोलह सौ उन्यासी में हुआ था। राजपूत विद्रोह हिंदुओं पर जजिया कर लगाने के कारण किया गया था। नेक्स्ट question देखते हैं। शाहजहां की मृत्यु कब हुई? क्या उत्तर होगा बतलाइए। चलिए देखते हैं। तो शाहजहां की मृत्यु कब हुई? तो शाहजहां की मृत्यु हुई मृत्यु हुई सोलह सौ छियासठ में। ऑप्शन नंबर डी यहां पर सही उत्तर हो जाएगा। शाहजहां को उसके पुत्र औरंगजेब ने सोलह सौ अट्ठावन में कैद में डाल दिया था। आठ साल जेल में रहने के बाद उसकी मृत्यु हो गई थी। नेक्स्ट question देखते हैं क्या पूछा गया है। पालखेड़ का युद्ध कब हुआ था? क्या उत्तर होगा बतलाइए।
चलिए देखते हैं। तो पालखेड़ का युद्ध जो है ये कब हुआ था? ये हुआ था 1728 में। ऑप्शन नंबर ए इस प्रश्न के लिए सही उत्तर हो जाएगा। पालखेड़ का युद्ध बाजीराव और हैदराबाद के निजाम उल मुल्क की सेना के बीच में हुआ था 1728 में, जिसमें निजाम की बुरी तरीके से पराजय हुई थी। नेक्स्ट question देखते हैं। शनिवार वाड़ा किस वंश से संबंधित था? क्या उत्तर है इस प्रश्न के लिए बतलाइए। चलिए देखते हैं। तो शनिवार वाड़ा किस वंश से? तो मराठा वंश, ऑप्शन नंबर बी इस प्रश्न के लिए सही उत्तर हो जाएगा। शनिवार वाड़ा मराठा साम्राज्य के पेशवाओं के बैठने का स्थान था। इसका विकास पेशवा बाजीराव प्रथम के समय में हुआ था। तो दोस्तों ये थे 50 प्रश्न। आपको ये बताना है विजयनगर साम्राज्य की स्थापना करने वाले दोनों भाइयों ने किसके प्रभाव में आकर विजयनगर साम्राज्य की स्थापना की, किस गुरु के प्रभाव में आकर, किस संत के प्रभाव में आकर, किस महापुरुष के प्रभाव में आकर, किस दार्शनिक के प्रभाव में आकर, जो भी आपने याद किया है उसके अकॉर्डिंग आप आंसर बताइए। किसके प्रभाव में आकर विजयनगर साम्राज्य की स्थापना दो भाइयों ने की थी, ये आंसर आपको कमेंट बॉक्स में सजेस्ट करना है। वीडियो को लाइक करिएगा, चैनल को सपोर्ट करने के लिए ज़्यादा से ज़्यादा दोस्तों को वीडियो शेयर करिएगा। इससे पहले वाले वीडियोस जो भी आप देखना चाहते हैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक है, लिंक पर क्लिक करके वीडियोस देख सकते हैं। तो चलिए दोस्तों, मिलता हूं नेक्स्ट वीडियो पार्ट में। इस वीडियो को लेकर आपके जो भी कमेंट है ज़रूर शेयर करें। अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन ऑन कर लीजिएगा, जिससे नोटिफिकेशन मिल सके। बहुत बहुत धन्यवाद, आपका दिन शुभ हो।